नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे जिस समय कोविड 19 पूरी चरम सीमा पे था, पूरे देश में दुनिया में हाहाकार मची हुई थी, उस समय कैसे एक दिग्गज कंपनी Reliance Industries ने एक लाख पचास हजार करोड़ का फंड इकट्ठा कर दिया। कैसे कंपनी कामयाब हुई अपने बहुत बड़े कर्जे को खत्म करने में, जहाँ दुनिया में इन्वेस्टमेंट्स ठप हो गई थी, जहाँ दुनिया चलना ठप हो गई थी, नौकरियाँ खत्म हो गई थी, हॉल्ट हो गया था हर चीज पे, सड़क पे लोग चल नहीं रहे थे, कारोबार हो नहीं रहा था, फैक्ट्रियाँ शट डाउन हो चुकी थी। ऐसे समय में देश की दिग्गज कंपनी जो निफ्टी में सेकंड हाईएस्ट वेटेज रखती है एचडीएफसी बैंक के बाद, जी हाँ Reliance Industries की बात कर रहा हूं, कैसे वो कंपनी कामयाब हुई एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए इकट्ठे करने में। जहाँ कोविड 19 के चलते हुए कोई किसी को सौ रुपए नहीं देता, कोई किसी के बिजनेस में इन्वेस्ट करने की सोच नहीं रहा, क्योंकि अनसर्टेनिटी इतनी ज्यादा है, मालूम नहीं मार्केट चलेगी नहीं चलेगी, मालूम नहीं कि बाजार चलेगा नहीं चलेगा, बिजनेस वापस पटरी पे लौटेगा या नहीं लौटेगा। वहीं Reliance Industries लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक डील करने में लगा हुआ है और अप्रैल के महीने से लेकर जुलाई तक आते आते उसने इतनी सारी डील कर डाली कि उसने जियो में इतना निवेश बेच डाला जिससे उसको एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए का फंड इकट्ठा हुआ। एक लाख साठ हजार करोड़ के आसपास में डेट था इस साल की शुरुआत में, जिसमें से एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए का डेट कंपनी खत्म करने की कगार पे आ गई है। और बचा हुआ जो डेट है, आने वाले जिस स्पीड से Reliance Industries चल रहा है, जिस हिसाब से जियो में अपनी हिस्सेदारी बेची जा रही है, अभी तक तीस परसेंट से ज्यादा की हिस्सेदारी रिलायंस बेच चुका है जियो के अंदर में। और हाँ, लोगों को मालूम भी नहीं था, भनक भी नहीं थी कि रिलायंस का जियो प्लेटफॉर्म इतना बड़ा हो सकता है। जहाँ Reliance Industries ने अपने बिजनेस में सत्तर परसेंट के आसपास का लॉस शो किया इस दौरान में, वहीं रिलायंस की जियो विंग ने बहत्तर परसेंट के आसपास का प्रॉफिट शो किया। मतलब ये होती है एक बिजनेसमैन की स्ट्रेटजी, बेस्ट बिजनेसमैन की बेस्ट स्ट्रेटजी। सत्तर परसेंट के आसपास का Reliance Industries में लॉस बुक किया गया और बहत्तर परसेंट के आसपास का रिलायंस जियो में प्रॉफिट। तो शायद कंपनी प्रॉफिट में रही, या इसको ऐसे समझ लीजिए कि इस कंपनी को कोई घाटा हुआ ही नहीं, जहाँ दुनिया बर्बाद हो गई, Reliance Industries में चार चाँद लगे। चलिए आते हैं, को आपके लिए कुछ डेटा कंपाइल किया है, एक्सेल शीट में डाला है आसानी से समझ में आने के लिए कि रिलायंस ने क्या किया, कैसे किया। दोस्तों इस शीट को देखिए, अप्रैल बाईस से लेकर जुलाई पंद्रह, मतलब अभी कुछ दिन पहले तक का डेटा है। इसमें अगर अरामको और फ्यूचर ग्रुप का डेटा और जुड़ जाएगा तो और बहुत सारा पैसा जो कर्ज मुक्त हो जाएगी कंपनी। चलिए देखते हैं, फेसबुक ने सबसे पहले अप्रैल में 9.9 परसेंट स्टेक खरीदा रिलायंस जियो के अंदर में, जिसकी वैल्यू थी 43,573.62 करोड़। सबसे बड़ी, सबसे जबरदस्त डील थी, सबसे पहली डील थी। यहाँ पे भाव बारह सौ, साढ़े बारह सौ के आसपास चल रहा था। सिल्वर लेक पार्टनर्स ने निवेश किया एक परसेंट के आसपास पांच हजार 650 करोड़। विस्टा इक्विटी पार्टनर्स ने मई के महीने में ही डेट्स देखिए, अप्रैल 22 के बाद में 3 मई, 8 मई, ग्यारह हजार तीन सौ सड़सठ करोड़, 11,367 करोड़। जेनरिक एटलांटिक ने 6,598 करोड़ 17 मई को, मई के महीने में 1 2 3 चौथी डील फिर से आई 22 मई को, जिसमें 2% स्टेक बेचा ग्यारह हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ का केकेआर को। मुबादला को नौ हजार तिरानवे करोड़ का स्टेक 1.85%, ऑलमोस्ट 2% के आसपास का स्टेक जून 5 में बेचा। 5 जून को दो डील हुई जिसमें से सिल्वर लेक पार्टनर्स और को इन्वेस्टर्स ने भी साढ़े चार हजार करोड़ रुपए लगाए, 1% के आसपास का स्टेक था। जून के महीने में देखिए 1 2 3 4 5 6 लगातार 6 डील्स हुई हैं। अगली जो डील थी अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी की थी, पांच हजार छह सौ तिरासी करोड़ की, 1% के आसपास का स्टॉक बेचा। टीपीजी ने 4546 करोड़ का स्टेक लिया। एल कैटेटर ने अठारह सौ चौरानवे करोड़ का स्टेक लिया। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड ने ग्यारह हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ का निवेश किया। इंटेल कैपिटल ने अठारह सौ चौरानवे करोड़, क्वालकॉम वेंचर्स 730 करोड़ एंड गूगल, जी हां सुंदर पिचाई की गूगल भी इसमें आ गई है, 33,737, second highest investment after Facebook. मतलब दो दिग्गज दुनिया के तीसरे दिग्गज के साथ हाथ जोड़ बैठे हैं। जहां फेसबुक और गूगल दुनिया पे छाया हुआ है, अगर वो आखिर रिलायंस जियो में निवेश कर रहा है तो आप सोच सकते हैं कंपनी की इन्वेस्टमेंट पॉलिसी क्या हो सकती है। राइट साइड में एक और डेटा कंपाइल किया है, प्राइस मूवमेंट देखने की कोशिश करते हैं। Reliance Industries ने इस पेंडेमिक में 875 का 875 का लो हिट किया, 2198 का हाई बना चुका है। निफ्टी ने वहीं सात हजार पांच सौ ग्यारह, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इलेवन का लो लगाने के बाद 11,300 के आसपास का हाई बना दिया है। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसे रही? Reliance Industries ने 251% की रिटर्न दी है। एक टाइम था 31 मार्च को जब मैं वीडियो बना रहा था रिलायंस के ऊपर में, कोई मानने को तैयार नहीं था, कोई विश्वास नहीं कर रहा था, बोल रहे थे 1,60,000 करोड़ का कर्जा है, और देखते ही देखते वन लाख फिफ्टी वन थाउजेंड, देखिए जहां मेरा माउस है वन लाख फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास का कर्जा खत्म कर दिया। 32.82, 33% के आसपास का स्टेक इस कंपनी ने बेच डाला। दोस्तों कोई इतना पैसा किसी कंपनी में सिर्फ तब लगाता है जब उसको भरोसा हो कि मेरा पैसा सही जगह निवेश हो रहा है। तो सोचिए जब इतनी बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां Reliance Industries में पैसा लगा रही हैं तो क्या वो मूर्ख हैं? क्या उनकी एनालिसिस सही नहीं है? क्या उनको गैम्बल करने का शौक है? जी नहीं, वो देश के दुनिया के सबसे बड़े दिग्गज घराने में बिजनेस हाउस में पैसा लगा रहे हैं। आप समझ के देखिए, ये वही कंपनी है जिसको ये भी कहा जाता है कि ये एनएसई है या आरएसई, मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है या रिलायंस स्टॉक एक्सचेंज है। क्या रिलायंस निफ्टी को मैनेज कर रहा है? ये वही रिलायंस है जिसको कहा जाता है कि क्या सरकार चलाता है। जी हाँ, ये वही रिलायंस है, ये वही रिलायंस है जो सरकार का ही तेल सरकार को बेचता है। ये वही रिलायंस है जिसके कारोबार के किस्से हम सबने अपने बचपन से सुनते आए हैं और जिसके ऊपर मूवीज बनी है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं धीरू भाई अंबानी के घराने के मुकेश अंबानी की Reliance Industries की, जो एक जबरदस्त बिजनेस हाउस है। अब देखिए रिलायंस की वेटेज क्या है, सेकंड हाईएस्ट वेटेज निफ्टी में भी है, 12.45 की एज ऑन जून। कुछ चेंज होगा तो हम आपको फिर से अपडेट करेंगे। मतलब अगर आप देखने की कोशिश करें, मतलब out of 100 points in Nifty, Reliance की 12.45% की मूवमेंट होती ही होती है। टोटल मूवमेंट निफ्टी में कितनी हुई, 3789 पॉइंट्स की रैली निफ्टी में आई है। वहां रिलायंस ने मूवमेंट दी 1323 पॉइंट्स की, मतलब 1300 पॉइंट के आसपास रिलायंस ने मूव किया, कुछ एचडीएफसी बैंक मूव किया और निफ्टी ने मूवमेंट दिखाई 3790 पॉइंट्स के आसपास की। दोस्तों आप समझ चुके होंगे कि कौन निफ्टी को मूव कर रहा है, कौन इंडेक्स को मूव कर रहा है। और आने वाले टाइम में अगर आप रिलायंस को एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो दोस्तों ये निवेश आपके सभी सवालों का जवाब है। One lakh fifty one thousand crore invest किए हैं देश की, दुनिया की दिग्गज कंपनियों ने। ऑलमोस्ट 15 कंपनियां इसमें निवेश कर चुकी हैं, दो अभी लाइन में लगी हुई हैं और आने वाले टाइम में और भी निवेश हुआ। जब दिग्गज फेसबुक तो दिग्गज गूगल निवेश कर सकते हैं तो हम निवेश क्यों नहीं कर सकते। हम निवेश की बात करें दोस्तों, ट्रेडिंग एक अलग अपॉर्चुनिटी होती है, निवेश एक अलग अपॉर्चुनिटी होती है। अगर आप ऐसी इंफॉर्मेशन हमेशा चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स जरूर करें, लाइक्स डिसलाइक्स जरूर करें, पसंद आए तो लाइक करें, पसंद नहीं आता तो वीडियो को डिसलाइक करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं ये इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंचे तो डू शेयर दिस वीडियो. ऐसी वीडियोस लेके आगे भी आता रहूंगा। Thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद।